बिजली विभाग में हुए पीएफ घोटाले की मार गाजयबाद के करमचारियों पर भी पड़ी है यहां मुझूद करीब 600 करमचारियों का 40 करोड रुपे डूब कया है गाजयबाद के बिजली विभाग के चीफ इंजीनिर आरके राणा ने बताया कि गाजयबाद में अधिकारियों से लेकर चतूर्ट श्रेडी तक करीब 600 करमचारी हैं जिनका आवरिज लगाए तो करीब 40 करोड रुपे पीएफ में जमा था इसको लेकर करमचारियों में एक खासा रुश है उत्तव परदेश में एक पीएफ घोटाला सामें निकल कर आ रहा है बिजली विभाग का जिसमें कई 100 करोड रुपे गोटाला सामें आ है कितने करमचारी हैं और कितना घोटाला हो सकता है पीएफ वाला गाज़बाद में जो मेरा अपना आकड़ा है है वो करीब 600 करमचारी हमारे अधिकारी से लेकर के नीचे जो प्यों तक के कैटेगरी के हैं वो यहां पर हैं तैनाथ तो उसमें मैं यदि एवरेजिंग करूं इसकी तो करीब जो इनका फंड में पैसा जमा होगा जी पीएफ में वो चालिस करोड के करीब इनका पैसा मेरा नुमान है जमा होगा जिसके लिए क्लेम करने में आगे हमारे करमचारी को दिक्तते आएंगी तो उसमें भी हम लोग इसमें हमारे यहां करमचारी भी आंदो ने रिचा हैं तो उसमें जो भी समधान निकले गए उसके नुसार करवाश्यों सित्की जो जिस परकार से तो एक करमचारी जो अपनी सेविंग करता है कि पी अससे उसको रिटार्मेंट होगा पैसा मिने गाएंगे सारी चीजे मिनेंगी तो किस परकार की दिकते उनको आई लिए तो उसलिए ट्रस्ट को हेंडोर किया गया था तो उसमें भविश्य में जो भी उनकी अपनी योजना कि इसमें फंड को दिलाने के लिए समस्षित की जाएगी किया नामें आपका जैपरकार कहां काम करते हैं आप कीप ओपिस में कीप काफ़ाफ कर पास बिजली विवाग में हमारा सवाल है कि अभी एक बिजली विभाग का पीफ गोटाला बहुत सामने आया है कैसा बहुत मै दुख हुआ है कितना पीफ करता था आपका 500 कितने सालों से काम कर रहे हैं विजली विभाग में किस पद पर किस परकार का दुख हो रहा है किती जरुते थी हाजिए बहुत जरुत चाकर है हुआ हाँ